संसार प्रसेद खेड कहाणियां जिस्ते अनुवादक गुर्मेल मडाहर हन। उदी अगली कहाणियां पराईयां अखां उर्दूदी कहाणियां लेख कै रज्यू देन सदीकी। डॉक्टर पटाचारिया ने कमरेवालनीगा मार दे हुए गया। डॉक्टर मेरे ख्याल चुन चलिया जावे। मैं हांच से रह लाया ते डिस्पेंसर शर्मा नू विजिटिंग रूम बंद करंदे लेगया। डिस्पेंसर शर्मा बोलेया। अर साब एक मरीज अजे बाग की है। मैं हरानी नलकडीवाल देख देख देखिया। इस सजन काफी देर तो बैठा हुए है। मैं वदा नंबर रॉन उत्ते हुए उन्हों तो अडेकमरेच जान ली किया सी। पर उन्हें किया कि उस सारे मरीजदान दे चले जान तो मगरों अपना हाल आपनों दसेगा। जोड़ देते। गठू मैं कुरसी वाले शारा कीता। तान वादू बैठता हुए बोलिया। चंगी तरहां बैठन तो मगरों कुछ पल रुख के बोलिया। मेरा नां ग्यान चान्द है। मैं दिली दा रेन बोलां। ती फुटबाल दा चंगा खिडा रिया। जेतो अनू फुटबाल दा शौक होवे ता शायद तुसी मेरा नाम सुनेया हुएगा। मुस्कुराया। मैं वी जवाब चे मुस्कुरा देता। डॉक्टर पटाचारिया वी मुस्कुराये। साड़े दूहां चो इक भी फुटबाल दा शोकेन नहीं सी। मैं अपने देशती टीम देनाल बारले देशां विच्वी खेडन ले जानदा। वो देशां विच्वी मेरी खेड काफी लोप रिये है। एक अन्दे हुए मान मत्ते अंदास्च ओदा सीना तण गया। मैं आते डॉक्टर पटाचारिया। इकागर्चे थोके सुननन लग मैंनू विदेशी चौन वाले यां तो बहुत सारे तोफे मिले, कैश, मैडल ते कप आध मिलेया करदे सन। पर इस सब कुछ दे नाल नाल इक लानत भी मिले। देन वाले ने मैंनू प्यार ते सने नाल इक जई नियामत पेट की ती जो शायदी कोई किसे नूं दे सके। प उन्हें बोलना बंद कर देता, उदा मूं मेरे वल सी, पर निगा नर्स दे वल, नर्स दे चले जान तो मगरों, उन्हें उत्थो निगा हटाई, माफ करना, ओ गल चालू रखते हुए बोले, डग साब तुसी एक्खां दे मारो, जी हां, मैं जवाब देता, तो अनू मेरे तो के हुजी मदद चाहिए बे तड़को के दास देओ, मरीज ने जोश्च मेरा हाथ फाड लेया, पकड कुछ मजबूत हो गई, डॉक्टर, डॉक्टर मेरे यें दो में एक्खां काड देओ, इनननू काड की सोट देओ, मैंननू रखना नहीं चाओंदा, तुसी अनू देवांगा, उनने मेरा हाथ छाड देता, पाग दूसरा, मैं ते डॉक्टर पटाचारिया जो हुन तक बहुत गौर्णल सुन रहे सी, एकदम चौंक गई, एक जीब तक आजा लगया मेरे दिमाग नू, उन तक दी गंबीरता जान दी रही, मैं ते डॉक्टर पटा दी, उन तक मरीज अपनी अखांदा इलाज करवान दे ले, मेरे कुड़ाया कर दे सी, कोई अखां गोण ले नहीं आया सी, सच मच डॉक्टर मैं चौना तुसी मेरे अखां कर देऊ, मैं अन्न हो के रहना ज्यादा पसंद करांगा, मैं मनी मन सोच रहा सी कि ए आदमी आदे थां किसे दिमागी इलाज दे हस्ताल चे जाना चाहिए, मैं पागल नहीं आँ, वो इक दम जोच नाल बोलेया, शैद उने मेरे ते डॉक्टर पटाचारिय दे विचारा नू ताड लेया सी, तुसी होनुता के मेरी कहानी नी सुनी, जद तु अनू मेरे पूरे हाला पता लाग जानगे तो तुसी कदी भी मैनू पागल नहीं समझेंगे, सुगो तो अनू मेरे नल हम दर्दी होईगी, एन उसे वक्त फेरो दी निगा, कमरेच दाकलो उन्वाली नर्स वाल उट गई, माफ करना, उन नर्स दे जान दी उद्रो, अपनी नजर हटा के बोलिया तुसी मेरे पूरी गाल सुन लो, ये कहके उन्हेक लम्मा साल या ते फिर बुलन लगया, फुटबॉल दी दुनिया जो मैं काफी परसिद हो गया सी, ये अच तो लगपक चार-पांथ साल पहला दी गाल है, अचानक पारत तो बार एक मैच दे दौरान मैनू सक्त सट लग प्यासे, इस दुरकटना नल सरीर तो ज्यादा पर बावखां उत्ते प्यासे, मेरे अदो में अखा निर्जोत हो गी हैं सन, फुटबॉल दी दुनियां चे खबर बिजली दी तरह फैल गई, मेरी हमदर्दी च बढ़दे होई, अफसोस से तार मैनू पे जे गे ते पता न दी लोका ने मेरे नल हम दर्दी पर गट केती, मैनू जगा जगा तो एक मन्या होया पुराणा के डारी हों दे ना ते, रुपेयां दी थैलियां पेश केती हैं गया, मेरे कोल रुपेय पैसे दी कमी ना रही, पर मेरी आखां दी रोशनी खोस गई सी, ये काटा तो कोई भ खमोश जीवन वताण लगया, पर फुटबाल दा मेरा शौक फिर भी ना काट होया, जथे कोई भी दो मिशूर टीमा में दान च उतर दियां, मैं अपने नोकर नू मदद नाल उथे पहुन जांदा, लोकां दे शोर शर अपेतों ताडियां दी अवास तो मैनू ऐसी आज से ओदे बारे ताथ उसी एक बारंज बड़े ही हुएगा, मरीज ने एकदम स्वाल किता, जियां जियां मैं ते डॉक्टर पटाचारिया ने हां कहता, जदो के पोकसान उस्ता रही सी ते हस्पिताल बंद करन दा समावी बीच चुक यां सी, ताम ये से नोके मरीज द आस्तान साधे दोहां दी दिल्चस्पी दा कारन बनी हुए सी, मैं पका फैसला कर लिया सी कि मैं एक खेड कोद दा मुकाबला जरूर देखांगा, हालांके मेरे लिए देखांगी दी बजाए सुनांगा किया जाए ता ज्यादा बेतेर है, उगाल चालू रखते हैं मुस्क बहुत सारे कदर्दान मैंनो देखन देली, मेरे कुड़ों दे रहे, मतलब ये कि हारे कने मैंनो सेर मत्य हुते बठाया, खेड मुकाबला शुरू होनुते, मैं फुटवाल दा हर मैच देखिया, जैयों को सुने हा, हर ताड़ी ते शूर हुते मैंनो यों महसूस होन्दा, जबे मैं सब कुछ अपनी आखा नल देख रहे हैं, उनी दिनी टोकियो खुब चैल पहल सी, ज़रूरत जयादा पीट सी, हार रोज टोकियो दिया सड़का हुते, मोटरा निया किन्या दुर्गटना माहुं दियां सी, एक दिन स्वेर वेले, मेरे होटल च टेलेफोन आया, मैंनू एक डॉक्टर यूको मारा ने अपने हस्टाल च तुरंत बलाया सी, पुछ नू ते पता चलिया के डॉक्टर यूको मारा टोकियो दे अखांदे प्रसेद महारहन, अपने नौकर दे नाल दसी वे पते ते पहुंचिया, एक अनुवाद कराई मेरी ते डॉक्टर द जी उन्दा रहे हैं, फिर मर गया है, पर मरन तो पहला एक इच्छा पर गट कर गया है, कि जी मरन तो मगरों उदिया खांकाम मास सकन, तो उननों कड के पर सिद्ख डारी ग्यान चंद नों दे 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 ती गया, ताकि वो फेर तो देखन दे काबल हो जाए, तो फुट बॉ जी उन्दा बहुत शुकीन सी, मेरे लिए बेखद खुशी दी खबर सी, अजीब सी मरन वाला भी, उन तक लोका ने मैंनों खिताब देते, थेलियां पेट कीती हैं, हम दर्दी पर गट कीती, पर किसी ने अखांदा दान नहीं दिता सी, वो भी आज फुट बॉल दे एक दर्दार ने मैंनों पेश कीता, ये जान के मेरी खुशी दी हाद ना रही, मैं डॉक्टर नू दसिया के ऑप्रेशन कराउन ली तिया रहा, डॉक्टर यू को मारा ने किया कि जो चोवी गंटे दे अंदर-अंदर अप्रेशन हो गया, ता आस है, शत प्रती शत सफल मैं खुद नू डॉक्टर दे हवाले कर देता, अप्रेशन होया, ते सफल रहे, मैंनों फेर तो दिसन लग दिया, मैं खुशी दिना पागल जया हो गया, उस सफल अप्रेशन दे कारण डॉक्टर यू को मारा दे कूपर सिद्धी होई, इदर लोका ने मेरे उत्ते कर देती, मैं टोकियो ना गया सी पर अथो सुजाखा होके वापस आ रिया सी, मेरे दिल ने सैंड ना किता कि अपने महान उपकारी दे बारे विच कुछ ना जाने बिना ही, मैं सो देश मुड़ जामा, इसली मैं दुर गटना विच मर्न वड़े जपानी दा पता, पुली स स्थानक मेलेज काम करदा सी, तो फुटबाल दा बहुत शुकीन सी, एक गल होर सोनी, वे एक यो बहुत कटिया चाल चलन दा अदमी सी, महले वाले उनु चंगी नजर नाल नहीं वेख दे सी, ओधी नजर हर वेले सुन्दर तीमियां दा पिच्छा करदी रहंदी सी, कोई अधी कबर उत्ते भी गया, ती स्वदेश मुड़न तो पहला अपने महानुकारी दी कबर उत्ते फुल चड़ा किया है, पर तो नुए सोन की अचंबा होएगा, कि उस जपानी दी दित्ती होए नियामत मेरी जंदगी दी सबतो उड़ी लानत साबत होई, मरीज रुग गय उनी पाणी मंगिया, मैं ती डॉक्टर पटाचारिय बाध गौर ना लेया नुखी दास्तां सुन रहे सी, पाणी पींतो मगरों ने अपनी गल फेर चालू कीती, स्वदेश ओनू ती हर पासियो मैनू गदाइया मिलीया, पहला ता मैनू भी खुशी दिखाईती तीय जया कौन होएगा, जो एक वरन ना होके फिर सुजाखा हो जानू ते खुश ना हुए, पर एता प्राया अखासान, आखरों ने अपना प्राया पन दिखाया, मैं उस वक्त तक अपनी जिंदगी बड़ी पलमान सी, नल गुजारदा आया सी, मैं कदे किसे खुब सूरत जा नौ कौन होड़ा मर गया, पर उदिया अखा होगी, सुंदर ते नौजवान तीमियां दा पिछा कर दिया है, जित्थे किते कोई सुंदर चेरा दिखाई देता है, उद्धर ही लग जान दिया है, पहला पहला था मैंनू इस तुखे जान दी सी, पर हुनता है अखा साहां दा र पागी है, मरीज जोश्च आ गया, डॉक्टर साहब इन अखाने मैंनो जीप पर कार दिया, उलजना चपा देता है, तो हुन मैं इस सिटे ते पहुंचेंगे हर कीमते इन अखानों, खुद तो अड़ कर दो, पर तक च वर्दान पर असल च लाहनत तो हमेशा दे लई, छु सिनल टेक लाके जार के, लगदा सी ग्यानचंद अपनी लम्मी दास्ता सुना के काफी ठाक गया है, मैं डॉक्टर पट्टा चारिया दिवल, राय मंग दी दिरिश्ची नल देख रहा सी, कि हुने नू की जवाब दिता जाई, फिर मैं ही कुछ सोच की, जवाब दिता, ग् तो श्रीफ ले जा सकते, दो दिना मगरों, यानी परसोनों चार बजे सी, तुसी एत्थी आके मैंनो मिलू, मैं तो अनुकूरा जवाब दे मन्दा, उशायद इस जवाब तो संतोष्ट हो गया सी, उठ्या थे नमस्ते करदा होया, कमरे तो बार निकल गया, मैं तो डॉक् मेरे ते पट्टाचारिया दे सामने ग्यान चंद बठा होया सी, वादे दे अनुसार आगे आसे, डॉक्टर पट्टाचारिया नू समझाओं दी कोशिश कर रहे है सी, ग्यान चंद दे चेरे तो साफ परगट हो रहे है सी, क्यों डॉक्टर पट्टाचारिया दी गल्लां पर बावत हो रहे हैं, पर दुब दाच है, देखो ग्यांचन, तेनुए तो कोई उजर नी होना चाहिदा के तेरी आखा बदल देतियां जानगी हैं, आकर तुसी अन्ने रहन ले क्यों जिदगार हैं, डॉक्टर पटाचारिया ने ग्यांचन नो चुप देखके फेर क्या, म मेरी आखां दी रॉष्णी कायम रहे हैं, क्यों? इस लही के फुटबॉल दे वदी अखिटारी होन ते कारण तुसी देश ते सुबे दी पुंजी हूँ, ते ए पुंजी नष्ण नहीं होनी चाहिदी, डॉक्टर पटाचारीया आवेश पूरन अवास्ट बोलिया, इस व उन तक मैं जए कई सफल तजर्बे कार चुकिया, मेरे बैंक के चरसाइने के विदिया नाल सुरक्यत कीती हैंगी अखां, कई कई मीने तक से सलामत रह चुकी हैं, उन भी मेरे कुल चंगी अखां, दा काफी पंडार है, मैं तुन फेर सला देवंगा के दुबारा अन्य होन दी बजाए, बैंक के चोके से शिरीफ आदमीनिया खल वालो, ताके पवेख देले इस मुस्विबत तो चुटकारा पाजो, मैंनो विश्वास है कि तेरा उप्रेशन सफल होएगा, डॉक्टर पटाचारिया खेर अपनी कोशिश्च सफल रहे, ग्यान चंद अप्रेशन ख फाक, तीसरा, उस दिन ग्यान चंद याँओ ऑच तो पत्टी खोली जानवाली से, मैं डॉक्तर पटाचारिया खेरला से, साधे ढूहां दे ऐ खुबसूरत नर्ष मोजुल ता टोक्तर पटाचारिया उन्या चंद या खेर पत्टी खोल तो फिर अनु संभोत तो है ग्यान ने दो चारवार पलकान चपका यहां फिर होदे चेरे ते खुशी दी लार दोड़ दी ओ हाँ पक्खी अंदास्ट जोर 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 नल सिर्फ लंदा हुए आवेश पूरन अवास्ट बोले हैं हाँ हाँ डॉक्टर मैं मैं सब कोई देख सकना हूँ मैंनो सब कोई नजर आ रह क्या है ए ए अक्का डॉक्टर सच मुझ किसे श्रीफ आदमी दिया हन तुसी ठीक ही क्या सी ठीक ही क्या सी उसे दिन शाम नूँ डॉक्टर पटा चारिया मेरे क्लेनिक्स बैठे हुए सी ते उदे बुलना होते बड़ी अर्थ पूरन मुस्क्राट सी तो अड़ा अंदाज सत प्रतीशत सही निकले है डॉक्टर मैं डॉक्टर पटाचारिया नूँ किया हाँ उ मुस्कुरा के बोली मैंनो विश्वास सी किया जया हुएगा पर जे उनू साचदा पता चल जांदा तासी हर्गेस सफल नहुंदे हा मैं देख रहा सी कि तुसी भी होशकरन तो पहला क किता सी कि यह मैसूस हो रहें थिवे सच मुझ ग्यांदी रॉष्णी विच खाल करनी हुएगी जदं डॉक्टर पटाचारिया ने एक अलका इसी ता मैंनो इस गालों ते कुछ ज्यादा विश्वास नहीं सी पर उने सच मुझ समस्या हाल कर देती सी डॉक्टर पटाचारि यहने ग्यान चंद नू यकीन दवाया सी, कि ऑप्रेशन करके उधी अख्खां बदला देती हैं जान गया, वो ग्यान चंद नू अप्रेशन थेटर विछ लागया सी, ग्यान चंद नू बिहोश वी किता गया सी, उधी अख्खां उते भी होशी दे दौरान पट्टी भी बननी सी, पर अप्रेशन नहीं कीता सी, ते ग्यान चंद बिना किसी अप्रेशन थे ठीक हो गया सी, उनू यकीन हो चुक्या सी, कि उधी अख्खां बदलियां जा चुक्यां, अगली कहाणी है अखी वेख्या हाल अंग्रेजी कहाणी है लेखक है माइकल एविलोन सुनन वड़ेया लई तो अड़ा जानेया पच्छानेया नांसर मालकम तो अनू सब बो देते हैं असी इस वक्त स्टूडियो च नहीं बलके खेड़ दे मर्दान चू बोल रहे हैं तुसे लोग इस वक्त परदान एक कादश ते मैमान जर्मन टीम दे विचकार होन वड़े मैं अचदा अखी वेख्या हाल सुनन लई जरूर उच सक हो गए पर मैं मौफी चाना कि तो अनू डीक दियां कुछ कड़ियां खोर बरदाश्ट करनियां पहन गी आज़े मैच शुरू होन दा वक्त नहीं होया अज़े कुछ मिंट बाकी हैं इस तो मगरों तुसी जरूरी एक दिल्चस्प मैच दा अखी वेख्या हाल सुनोंगे ए तुसी सिद्धे स्ट्रेडियम तो सुन रहे हो मैच शुरू होनी वाला है आज दा विशेश पुरोग्राम तुसी पाल माल ब्राण दे सिग्रेट कमपनी दे वलों सुन रहे हो ए लोक प्रिय कमपनी तोड़ी जड़ी तोड़ी पसांत दे ब्राण दे सिग्रेट मुहिया कर दी है सुर्फ तोड़ी दिल्चस्पी ते मनोरंजन दे लेई पाल माल सिग्रेट कमपनी प्रोगराम पेश्ट करन दे लेई पुँझी भी उपलब्द कर रहे है हमेशा माल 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 सिग्रेट पीव पर सिद अनाउंसर पाल कम दी नपी तुली अवाज जानी पचानी अवाज स्ट्रेडियम दे खुझेच बने होई कैबिन चो पर सारत होके देश दे कोने कोने च पहुंच रही से लखा ही खेट प्रेमीस मैच दाखी देखे हाल सोनन दे ले अपने अपने रेडियो ते ट्रांजिस्टर खोली एकागर चित बठे से शीशे दे कैबन विच्चो माल कम नूँ खेड़ दे मैदान दाए इकके को खुंजा बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा से प्यारे सुनन वाले ओ जिमी के तनु सारे अनू पता ही हुएगा के इस सीरीज दा पहला मैच महमान टीम ने जित ले असी पर दूजा मैच पर दा आने कादश ने जित के हिसाब बराबर कर देता है अज दे इस तीसरे ती आखरी मैच उत्ते ही दोए टीमा दी हार जा जित निर्बर कर दी है इसलिए मैच बेहद महत्तव रख दाए दोवाँ टीमा देख डारी आनू देख दे हुए ए अन्दाजाल गाणा उख है के किस दा पलड़ा पारी रहेगा तोवे टीमा विच उच कोटी देख डारी शामल हान। दोवे टीमा अलमपी खेडां चुई बराबर रहेगा हान। इसलिए मोन तक पक्के तौरती नहीं किया जा सकदा के जित किस दी हुएगी। मालकम दे कैबिन दे बार अंगेंती आदमी कठे हुए सन। उनाच प्रेस रिपोर्टरां दे फोटोग्राफरां दे लावा रेडियो दे प्रतीने दी सन। जर्मन टीम इस वार को ज्यादा ही फुर्तिली ते जो शीली दिखाई दे रहे है। दो ही टीमा इस वक्त मैदान चाचुकी है हैं। जर्मन टीम दा कप्तान बेहद जो शीली अंदास्ट उचल उचल के अपने साथे नू हदायत तां कर रहे है। पाक दूसरा इननों बहुत दूरों ही कादमी तेजी नाल दोड़ना हुया है। परिशानी दे चिन दिखाई देते हैं। फरोंने अपनी आवास्ट कंबडी नी आउन देती थी। पहला ही दी तरह विश्वासना लखी देख्या हाल सुना दर्यां। ये प्रोग्राम तड़ी सेवा वेच पाल माल सिग्रिट कंपनी दी उदारता नाल पेश किता जानी है। बस सुनू मैच कुझ जी चेर नू शुरू होन वाल है। प्यारी सुनन वालेव। ज़त तक मैच शुरू नहीं हुन्दा लोग हुने हुने प्रापत वा एक मात तब पूरन सरकारी एलान नू सुनू। ये एलान पुलिस विपाग वल्लों जारी किता गया है। तेदे महत ट्रक वेच को जंगली जानवर सांट जेडे हुने जंगलां मेच शुरू फड़े गया सिं। जीनाणूं सिदा नू साम्तों आयाद किते गई है। जेना नू वजे तक सिदायं सा नहीं जा सकति या। पोलिस वे बाग ने इस इलाखे दे सारे लोकानू किया कि वो अपनी रख्या दा उच्चित परबंद करलाई। आदमी तीमिया बच्चेयानू हदायत कीती जान दिया कि उस वक्त तक अपने करां दी अंदर रहां जात तक उना जानवरानू फ़ाड नहीं लेया जान दा। शिकार गोन दा कोई लाब ने। संयोग नाल जे कि ते तो अडवना नाल समना हो जाए ता मुकाबले दी कोशिश करन दी जगा पासा वाट जाना क्योंके तुसी उनानू मार नहीं सकोगे। जाद क्यों तो अनू असानी नाल अपनी खुराक बना सकते हैं। चुराया होएगा हो सकदा है इसलिए उप इंज्रियां चु निकल के पज़े हैं। चलो इस बहाने जरा मनता लगया रहेगा। पोलिस वाले भी अपनी योगता दा दिखावा कर सकने। अनू पूरा यकीन है कि मैं हुणे कुछ पलांच तो नू शेरां दे फड़े जान दी ख़बर सुना मांगा। वो सगदा मैच शुरू हों तो पहले हैं। नहीं तब इचकार किसे भी वेले। पलाओ पो गोड़े बज़के किते जा सकते हैं। बार रेडियो दे दो हो रेनांसर वी हाजर सन। यड़े मालकम दी रानिंग कोमेंटरी सुन सुन के बुलांची मुस्कुरा रहे सी। मालकम उना सारें तो सीनियर ते मंजिया होया नांसर सी। उदी सब तो वड़ी कुबी है सी। क्यों वड़ी तो वड़ी खतरनाक ते प्यानक खबर नू ये स्टंग नाल पर सारत करदा सी। कि लोक आमेना कबरोन। बोर तो बोर मैच आंदी वी ओधी रनिंग कोमेंटरी बड़ी दिल्चस्प होंदे सी। हाँ हाँ जनाब होन पोलिस ते शेरां दी रनिंग कोमेंटरी का तम होंदी है। आओ होन इस असल मैच बारे भी कुछ गल्लां करिये। बास सुन मैच शुरू होन वेच सिरफ दो मेंटरी हैं। उन समा ओन ही वाला है कि डारी बिल्कुल प्यार हन। रनिंग को मेंटरी करदे करदे मालकर नू तेज तो पदा हैसास होया। तो ने कोर चुटकला चटिया। आज मौसम खासा गर मैं। लगदाए मैच जितन देलेई दोए टीमा इसमेदान नू चील बना देनी है। देखो केड़ी टीम बदपसीना वहां दी है। प्यारे स्रोतेयों देरनाल रेडियो कुलन वालेयां दी सूचनां देलेई। मैं पुलिस वे पागवलनों प्रापत कोया। जरूरी एलान एक वर फिर सुनाना मालकम ने उगी कबर जरा वकर अंदास चो सुना दूती। दूर केते किसे कड़े आल दी तन दी अवाज आई। तब मालकम ने कड़ी देखी देखिया। प्यारे सुनन वाले लो इंतजार दीयां कड़ियां का तम हुईयां। मैच शुरू होनी वड़ा है। ए प्रोग्राम तड़ी से वाज पाल माल सिग्रेट कंपनी में लो पेश कीता जा रहे है। दो में टीमा अपनी अपनी जगा उती आ गई हैं। समा हो चुक्या है। थोड़ा जै रुखन दो बाद अचानक मालकम दी अवाज फेर सुनाई दिती। हाँ ता प्यारे सुनन वाले ओ लो मैच शुरू। ओ अचानको दी अवाज बहुत ही पैती कबराग पार गी। ओ ओ दो में शेर मेरे कैबिन वेच। ओ दे मगरों सुरूतियानों शीशे दे कैबिन टुटन फुटन दियां अवाजां सुनाई देन लगी। तन वाल। अगली कहाणी हैं। बरतानवी कहाणी हैं। क्रिकेट दा ओ अपुल मैच। लेखक है कीथ वास्टन। इंगलेंड दे काउंटी मैचां दा अपना वखरा महत्तव है। अपना वखरा रांग है। कदे कदे तैना मैचानू देखन देली इनी ज्यादा पीड़ जमा हो जान्दी है। तो टेस्ट मैचां वीच भी देखनू नहीं मिल दी। कारण ये मैच कदी-कदी टेस्ट मैचां तो ज्यादा रुमांचिक हो जान्दे। अजे आई एक रुमांचिक काउंटी मैच 1902 देख 14-15-16 जून नों हेंप शायर ते वार्विक शायर विच कार खेड़ या गया से। दोहे टीमा तकडियां सी। इसली किसी लई इस मैच दे नतीजे दा अगेताई अंदाजा लोना बड़ा उखा सी। उन्जवी क्रिकेट दी खेड बे आस नतीजे वड़ी खेड है। पर इस अपुल क्रिकेट मैच दा जो नतीजे सामने आया उदी कलपना ता सुपने विच्वी नी कीती जा सकती। पाग दूसरा हेंप शायर दा कप्तान सी टैनिसन ते वार्विक शायर दा कप्तान सी कल्थार्प बर्मिंगम दे सुपर सिद क्रिकेट मैदान एस बेस्टन दे मैदान उते टॉस जितके टैनिसन ने अपने विरुद्धी कल्थार्प नू बल्ले बाजी करन लेकिया। उदे इस फैसले होते सारे नू हैरानी होई क्योंके पिछ मजबूत होन तो इलावा काफी तेज वी सी। जिस होते ममूली तो मममूली बल्ले बाज देले रन बनोने असान सी। कल्थार्प ना हरान सी कि उनने टैनिसन दा फैसला सुनके पुच्छी आवी कि मैं ठीक सुने हैं कि तुसी वे वाकई सानू बल्ले बाजी कर लेकिया। जी हैं। तुसी अपने सलामी बल्ले बाजानों खेटन देले और नोकों। पर उननी स्विच पर पूर्दी गुंजैश नहीं है। टॉस जितके जो फैसला मैं करना सी कर देता है। चंगी गालें। जित वड़ा दिमागी ख्राब हो गया ता मैं की कर सकता। कल्थार्प पेवेलियन वल चल पया। शुरू दे तेन कंटे दे खेट वेज वार विक्षायर ने चार विकेट खोके 106 रन बढ़ाए। जे स्वेच कल्थार्प दा योगदान 27 रन ना दासी। पर फेरो दे खिडारी अपनी बेज समझीते लापरवाई दे कारन चेती चेती आउट हो लगताई। पूरी दे पूरी टीम 203 रनाओं दे आउट हो गई। कल्थार्प नू एस तो बहुत निराशा होई क्योंकि उकड़ तो कड़ साड़े 400 रन दी उमीद कर रहा से। उन हेंप शायर दी पारी शुरू होई और पारी कद शुरू होई ते कद कतम होई कुछ पताई न लगया। काड़ी वेच पूरी तरह अनुकूल पिच उत्ते हेंप शायर दे बल्ले बाज अद्धे गंटे दी बल्ले बाज इच कुल 15 रन बटोर सके दी आउट होगे। तुचल में आया वड़ा नाटक हो रिया से हेंप शायर देले सब तो वद शरमना गाले सी केना 15 रना वेच वी चार रन ता वद्धू रन सी सब तो वद रन छे पीड नादे बल्ले बाज ने बढ़ाई। कल थार्प ने हम दर्धी परगट कर दे हुए टैनिस अनू किया है मैंनो अफसो स्यपाई साथ तो डेस पर दर्शन उत्ते पर खुशी भी है कि हुण मैं शुकर वार सोडा जून दी स्वेर नो ओन वाड़ी कोड़ दौर्थ जा सकांगा। टैनिस अनू क्या पाई जान तो डेस आशावाद उत्ते में सिर्फ इन नहीं कह सकदां कि सूला जून दी स्वेर नो तुसी हारतो बचंदी कोशिश्च लगगे होगे। फालो आंग चे पारी दी हारतो बचंदी ले हम शेर नो दोसो अट रना दी जरूरत से। इस वार उदे बल्लेवाज कोश जम के खेड़े। फिर वी जद पहले दिन दा खेड कतम होया ते कुल अठानवे रना उते को अपने तिन खडारी आउट होंदे देख चुक्या हम शेर दे कप्तान टैने सन नो चड़ के सबनो तो पूरी आसी के मैच अगले दिन लंच तक कतम हो जाएगा ते हम शेर नो एक पारी नल हारं दी नमोशी चलनी पहेगी। इसलही जद दूजे दिन दा खेड शुरू होया ता मैदांच खडारी ज्यादा सन दर्शक कट। इक ही बल्ले बास बचया सी बाकी के डारी सब गेंद बास सन जाद सत्मा के डारी आउट होया ताद भी हमशाय नो एक पारी दी हार्तों बचन ले bakın 18 अठारा रना दी जरूरासी ति चिर्फ ब्राउन ते तिन गेंद बास बल्ले बाजी देली बाकी सी ताद एक चम्तकार होया अजिया चम्तकार जेदी उमीद जां कल्पना सुपने विच भी संबब नहीं सी अठमें विकेड दी सांजेदारी वेच ब्राउन ते शरले ने पचासी रन बनाए इस नाल जेते पारी दी हारदा खतरा टलेया उते हेंप शायर दे बाकी बल्ले बाजान दे मनावेच एक नवी उमीद पैदा होगी हेंप शायर दी टेम होन वार विक शायर तो च्याट रन अगे सी ते उते अन्तेम दो खिडारी आउट होने पाकी सी नौमे विकड़ दी पागेदारी वेच ब्राउन ते लिवसी ने दो कंटे वीमेंच 117 रन होर जोडे उनाने लगपग हर गेंद ते रन बनाया ते वार विक शायर दे गेंद वाजानू अपने अगे गोटे टेखन ले मजबूर कर देता उना दिया गेंदा दी अजयी कुटाई पहला कदी नीसी होया अन्त वेच ब्राउन 122 रन बनाके आउट होया पर उदेली सिर्फ सारे खिडारीया ते गिने चुने दर्शका नेही ताडिया मज़ेंगा उदर ब्राउन दे आउट होन उत्ते लिवसी दा जोश दुगणा होगया उन्हें दस्वी विकेड दी हिस्से दारीच बहत्तर रन बनाओ दे होया अपने 110 रन पूरे किते हैंप शायर दी दूजी पारी वेच ब्राउन दे बादे दूसरा सेंकडा से दूजी पारीच हैं पिक शायर नू मैच जितन दे ले 305 रन बनाओं दी जरूरत से पहली पारीच सिर्फ 15 रनो ते आउट होजान वली कोई विडे आज तक दूसरी पारीच 500 वद रन नहीं बना सके पाग तीसरा तीसरे ती मैच दे अन्तिम देन मैदान दर्षकानाल खचा-खच परेया होया स हजारां दर्षक टिकेट ना मिलें दे कारण मैदान तू बार खड़े से सब टैनी संदी उस गल्लू ते आंच रखे होया से जडियोंने कल थार अपनों कई सी के सोडा जूननों स्वेरे तुसी हार तो बचंदी कोशिष्ट लग्ये होई होगे सब नू मैच दे रूमांच जिक ते नाटकी अंत दिया से खेड शुरू होंदे वार विक्षायर देखे डारी इकके करके तेजी नला उठों लगे ते सच मुच अनू हार तो बचंदी ले जी तोड कोशिष करनी पह गई से पर जी तोड कोशिष बेकार गई ते वार विक्षायर दी सारी टीम अपने दूजी पारीच सिर्फ एक सो अठवजा रन बना के अउट हो गे इसे तरह ओस टेम तो जिन वोने सिर्फ पंदरा रन नोते आउट किता से एक सो च्याड़ी रना तो हार के से अगली कहाणी है ब्राजील कहाणी आ है स्टीव डगल्स दे लिखी होई है हजारवीं गोल्टे कुल चौदा मिंट रहेगे सी रियो दा जनेरे जनेरो दे स्टेडियम विच उन्नी नुवंबर उन्नी सोनत्तर नू वासको दा गामा ते संतोष टीमा दे विच हो रहे मैच नू खतम हों विच पजत्तर हजार तो विवा दर्शक बेचैन सी कि पेले इस मैच विच अपनी जिन्दगी दा हजारवा गोल कर सकेगा सब तो वद बेचैन सी खुद पेले फुटबाल दा ना पूत ना पविक सरफ सुरेष्ट किडारी तो काफी कबराया होया लगदा सी अजे तक किसे भी टीम ने कोई भी गोल नहीं किता सी सारा ब्राजील पूक फुटबाल दे दिवाने हन ते उना दा सब तो प्यारा किडारी सी पेले जेडा खेड जगत ब्राजील दे फुटबाल दोहां दा प्रायवच्ची बन गया सी मैच दे आखरी दासमेंच चानक किसी वरोधी किडारी ने पेले दे खेला फाउल कर देता आम तोर ते प होली होली पिछे गया मोड़े या ते गेंद हिट करन दे रादे ना लगगे वदिया उन्हें दो वार गेंदनू हिट करन दा बहान ना कीता फिर तीसरी वार गेंदनू काफी हिटा तो नटच पहुचा देता उरोधी टीम दे गोलकीपर अदादनू एवेखन दी भी तकल गोल हुंदे पक दड़ माच गे लोग मैदान च उत्तर आई उ बाकी खेडारियां पत्तर कारां थे टेलेविजन प्रती निदियां दे नाल पहले दे गोल पॉंच ना च उन्दे सी सारे स्टेडियम च छुट दियां आतिश बाजियां करके लोगां दे कान बोले उन्दे जारे से खेड विचकारी रुब गई पेले नू माइक्रोफोन दे सामने खड़ा कर देता गया एक बेहद गरीप परवार च जम्मे पेले ने बड़ी साधगी नलखेया ए गोल कर दे विले मेरे दिमाग च दुनिया पर दे गरीप बच्चे से अजय बच्चे जिना बारे क पेले दी हैसियत आज 10 लाख डॉलर तो बद दे से पर अपनी आमदंद बोत आपा गरीप ते जरूरत मन बच्चेयां उत्ते खर्च कर दे कारण वाजताक अपने गरीप बीवाले उस बच्चपन्न को लेया नहीं जादोनू पेट पालन देले मूंग फणियानू चुरा- चुरा के वेचना बंदा से दर्शकां दे अपनियां सीटां उते मुड के पौंद जान दे मगरों खेड फेर शुरू हुए पर पेले ने उस चे हिस्सा नहीं लिया बाद विच उनू चार पौंड पारी सोने दे फुटबाल पेट कीती गई ब्राजील दे डाकवे पाग उस विशेश टिकेट दियां वी लक कपियां जारी कीतीयां जे स्वेच पेले नू हजार मां गोल करदे दिखाया गया उसे। बिर्तो दी सुफारश होते पेले ने सिरफ 15 साल दी उमर वेच संतोष टीम वलनों खेडना शुरू केता सी। उना इना बेजा खरकतां ते ब्राजील दे हार जानते पेले नू इना दुख होया क्यो मैदान ची रून लग प्यासे। उनीस ओठवन जादी विश्व का प्रतियोगता दे मगरों जदो ब्राजील चे अफवाफ हैली के स्पेन दे। स्पेन दा इक कलाब पेले नू ज्यादा फीस दा लालच दे के स्पेन ले जाना चूंदा है। तालखा लोका ने संतोष कलाब नू चारे पासियां तो केर लेया। ताके पेले दा अपहरन ना हो सके। इकोर मौके खुद ब्राजील दे प्रेजिडेंट ने क्या सी फोटबाल जो सर्वोतम है वो ब्राजील दे पास है। ते ब्राजील दे फोटबाल वेच जो सर्वोतम है वो पेले दे कोल है। तानवार। अगली कहाणी है अमरीकी कहाणी है। विंबल्टन वेच बल्ले ते दल्ले। लेखक जेपी डानलेवी। जून दी मुटी का वाडीक गरम कालीन का टी। अपर दा सूरज अपनी तोप हेठां बखेड़दा। हेठां दे लोकानू रूंदार सफेद गेंद नू अगे पिछे सूटदे है। वो छोटे जी अखाडेच लोग चिल्लाउं दे हन। डल्यूस, लव, फर्स सर्वेस, फॉल्ट ते शांत्रों। ते मैं उसे असे उदासी वेच डुब जान दा हां। जेड़ी कोई भी खेड मेरे देलच पैदा कर बंदी है। दे आल इंगलेंड क्लब दे मैदानाच ए लॉन टैनिस चैंपियोंशिप दे सुहावने देनिता। सो नेरी जननना लत्तां वाड़ा विंबल्डन पंदर वाड़ा। कोट वेच दे कोड़ दे बार्वी उही लत्तां। ते मैं अपणियां सुफैद लततानाल। ओली-ओली चलदा हुया, ताजा-ताजा रंगी हुया, लिश्क दे दरवाज़ेंवाले करांदे विच्छों दी गुजरतां। इना करांच पूरे वाड़ां वालीयां और तांशान। दो पैर दे बार दे समय बच्चेयां दियां गूंजदियां वाजां दे वेच छतां उते बैठियां चापी रही हैं एक महापुर्च सडक दे के नारे उकडू बैठा मुक्त हो रही है पूरा स्टेडियम गूडियां हरियां ते काडियां कुरसियां नल परेया पिया उना उते बैठी हन दौलत मन ते उच सुक देली मेरे जिया एक उदास देल वी उते ओनी वड़ है पांज शिलेंग देन देली इक लम्मी सीमेंड दी सुरंग वेच्चों गुजरना चकरद्वार दे मगरों उस स्थान जिते पैसा पहाड़ दे शिकल जमा होगी है अचानक सारें दा त्यान गल्यारे दे वल चला जान दे जितों किसे जनाना जिसम जो बहुत तेज उतेजत गंद निकल के पैल रही है इस वेच कस्तूरी दी पागल करदेन वली गंद ती गिन्नी प्रती आउंस दी दर नाल कई सुगंदा मेरे कुडों लंग दियां फुल दार पुशाकां दे कांसी रंगे चम्क दे चेरे मोतियां दियां लिश्क दियां माला तॉलियां वले टॉप तेर सारियां कुशियां नंगे जिसम ते अज नभियत दो वाज गे हैं मैं स्कूली कुडियां दे बिच पिच करें, कुडियां एक दूजे दे मुड़ें उत्ते राखके प्रोग्राम दा बेवरा पड़ रहे हैं, सारियां स्कूल दी वर्दी छा, उबिना मेरी उमर दा ख्याल केते मैंनू ता करें हैं, इनी उमर उना दी दिलचस्पी मेरी समय त बार है, हो सक्दा उना दे माँबाप उनानू आदमियां तो दूर रख रहे हैं, रेफरी बार निकलाई हैं, उना दे कपड़े लाल ते कुझ दे पीले हैं, उनाने आके चारे पासे देख्या कादा मेदान, मुकाबला लड़न वड़े आंदे चिटे कपड़े पाई उनानू खेडारी दे गर्बन हे लौन, पलक चपकान दे आर्थ ते उनानियाई चावानू जानन दे सिख्या मिली हुई हुँदी हैं, ता दचानक ताडियां वाज जूठ दियां हैं, शाही चतरी दे हेटों निकलके खेडारी बार आगे हैं, अपने नरम तलियां वड़ सुस्ती कोई ने दिखा सकता, कई तरांदे, कई अकारणदे खिडारी हुँदी हैं, ते कई तरांदे आचरण वो लोग कर दी हैं, आउ हुँद जरा टैनिस खेड लेगे, खेड शुरू हुँद, शुरू करन दि कोई छेती नहीं, अजय तो अपने चेरियां उते बिना क सितरां दी पावली आई उच्छल के संद सुनांदे हुए शाट ला रहे हैं एकाम तद तक चलता रंदा चब तक एमपायर अपनी उची कुर्सी उते बैठ के स्कोर्शीट कोल के माई को ते फुस-फुसांदा होया कैनी दंदा कि तुसी त्यार हो गेंद फड़न वाड़े म इते एक निश्चित तापकरम तक ठंडे कीते इना रूमदार गोड़े अनुके डंदे ले आये हैं पड़ा मनमोना विचार है पुरे दो हफते में इस गल्दा इंतजार करदा रहा है कि कोई ता इना गेंदा ने गर्म होंदी शिकायत करे हैं शांत रेन दी परकार हुंद स्कोर बोड़ दियां रोश्णियां जल जान दिया हैं सारिया नजरां स्कुवित्तर हरे अंचलोते केंदरत हो जान दिया हैं गेंद फड़न वड़े लड़के जाली दे कोल पंजियां दे पार बैट जान दिया हैं ताके उठके पजन ते गेंद फड़न च देर ना लगे सर्वेस करनू अला खिडारी, सीमा रेका उत्ते, साथ धानी नल पैर रखी, निशाना लाके त्यार हुन गाए मैंनू लगदा है कि जमें अपने विरोधी नू क्या रिया हुए, दोस्त जे तु गेंद नू वेक भी लमें, ताब बल्ला अग्ये करन दी कोशिश ना करें फिर बल्ला पिच्छे कर लांगे, जिवें क्यार्या हुए, दोस्त मेरे रिटर्न लॉग नाल जब गेंद किसे गुड़ी दी तरह तेरे बल्ले नाल टकराएगी, तो तो उनू कोट दे बार जानतू रोपनी सकेंगा, ये क्याना ताब अवे अर्थी हुएगा, कि उस अन कहे वारता लापनों, दर्शकान दी पेड नहीं पड सकेंगे, पर उथी एक खिडारी पाव ना भी है, अत मितरता पाव दा दिखावा भी है, जितन वाला हारन वाले दे कोल जाके हाथ मिलों दे, दोवे एक दूजे दे मोडे उते हाथ रखी कोड तो बार आउंदी है, ख जोर मचाओं दी है, ते ताडिया हुजाओं दी है, तादे शाट लॉन वाला तानवाद सेथ कुछ गुण गुणाओं दा हुया, चेरे दिया सारी है, कुटिल तावानों कौँज दिन दे, अजे आ करके उद दर्शकानों जताओं दा है, के अजे तुसी देखिया ही की है ओचीज ता तुसी देखिया ही जी दे कारण पर फूर जवान और ता मेरे ते मर्दिया है, एक दिन दे मगरों दूजे दिन के डारी मुकाबले चो बार हुंदे रंदी है, वतो अध लोकां दा एकाट सेंट्रल कोट दे वलबद दा रंदे, बारी कोटां चोन पर से द ना पर फूर जाके चुप जानता है, मेरे ख्याल चे दा कारणे विचार है कि विंबल्डन मेरे बिना वी चलदा रेगा, मैं बाड दे सहारे खड़ा, खिडार यानू लंग दे हुए देखता हूं, इक द्रख दे कोने च मैनू इक शोर जया सुनाई दंदा, पानी दी टैंकी दे डाल वाले बारी कोट तो आरे, मैं एक सुन सान गल्यारे चो लंग दा हुए उस वाल वद्दा, इस उदासी दे विच संतरी दी तरां खड़ी, पानी दी टैंकी दे कोल पहुंचन तो मगरो, मैं एक डबल मैच विच पहुंच जान दा, इक तासगी मेरे अंदर दाखल चोटे-चोटे पैरां वाले दो रुसी, दो लम्मे पैरां वाले अमरीकियां दिनाल खेट रहे हैं, गठीले रुसी सरीर कोट वेच एदर तो उदर चुंगियां पार रहे हैं, इक कुझा जीब जया लाग दाए, पर बुरा नहीं, ताद मैनू मैंनू मैगनोलिया सेंट तो सुगंदे तवाजां सुनाई दिन दिया, इता पूरब तो आया ना किडारियां दी परखचे उडा रहे हैं, उन मेरे तो ए टैनिस सेंड नहीं हो रहे हैं, मैं उना हरे कोटां दे विच्छों दी लंगदा होया, निकल जान दा, मैं मुकाबले लड़न वड़यां दी फाल दी जगा कि कोल दी लंगदा, जिती रंगीन चत्रियां दी हेठा बटियों में शेरी पी रहे हैं, मैं देख रहे हैं कि किडारी अपना समान बन रहे हैं, मैं दी लड़न जाके उना तो पुछना चांदा हूँ दा कि की उना दी इच्छा रोन भी नहीं, घड़ा उनेना दे इनने बार्सिलोना जाना से तिरादा खर्चाउना नू दे देत्ता लिया से, ताडियां दी आवाजा आ रहे हैं, मैं जानदां के विचली कोट दे विचाले, चांदी दे कापते प्याले उना लोकानू देत्ते जारे होंगे, जिनानी मैच पॉइंट होते, उस ठ पंडी गेंज नो अपने बल्ले दी सहायता नाल, स्टीक टांग नाल, बेश लाइन उते, अपने विरोधी दी पॉंच दो बार मारे हालेगा। चादी जगा तो एक सफाई करमचारी कागस दे प्याले समेट रहा से, मुकाबला लड़न वालेयां दे कैबिन च बुनिया दे, दूजे देशां चोन वाले मुकाबलेयां च जान दे त्यारियां हो रही हां। मैं आखरी बार आदमियां दे पुखाने च जानना, एक दिन पहलना तक ए रेल्वे स्टेशन दी तरह लग रहा से, तनवाल। अखेरली पंजबी कहाणी है, एक लव्य लेखक गुर्मेल मडाः। अजदे मुकाबले विच्ताओने कमाले करती सी, हजारें दर्शकांदी जबान ते जंग बहादर बाल मी कीदना सी। पहले दिन जदो रेंगे चोत्रे आसी तक कई खेड पार्खवाने उदे सिरीर दे पठे देखके, पविकवानी केती सी के मुंडाय स्वार जरूर सर्व पार्ती मुक्य बाजी दे हैवी वेट दा चैंपियन बनेगा। उदा शेर दी तरा चाती तान के पूरे स्वाय माननाल रेंगे चुवड़ना, वामप होना, विरोधी दे रेंगे चौन वहले, बुसे चलाल हो जाना, ते फिर उदा विरोधी कोल जाके पुचना, के ओवी में तरा राउंड पूरा करना है के नहीं। पहली नजरे तो दा फुकरा होन, होना ही सिद करदा से, पर जदो रेफरी दी विसलते अपनी, रेड कॉर्नर तो ग्रीन कॉर्नर वलवदिया, मुस्कुराया, सजी हातनल दो तिन सिद्धे वार करदा होया, गे वदिया, मौका देखके विरोधी नेउस्वल, पूरे जोर मुका चलाया, जिन्हों साइड काट लाके उने पुछाड देता, ते जबरदस्त खंबा, खंबा पंच, उदी कनपटी ते दे मारे, पंच पेंदीयों कटे होई द्रखदी तरह तेरी होया, दर्शक हैरान सी के उने, क्यों अपनी केणी नो करनी दे रूच, बदल के अपन आपनों फुकरा हों तो बचाले आता, पंजाब देस मुक्के बाज, जग जीत सेखोन बुरी तरह राण दा कारण उदा निजी चे गड़ा दी से, जिन्हों ने पंजाब मुक्के बाजी चेंपियन्शिप्ट बुरी तरह खड़काया सी, दर्शकान पूरी अमीद सी के ज जंग बादरी जितेगा, फरोना दी ओदों है रानी दी हादना रही जद जजजा ने फैसला ओदी वरुद सुना दिता सी, जंग बहादर देहा के चे सीटीयां वजीयां शोर पया, कुरसियां दा कुल टाइआ नियां और फैसला अटल रहा सी, उस दिन जंग बहादर ने जगजीत नू रोग के क्या सी, ला मित्रा, ये ता तेरा शेर सी, मेजवानी दा फाइदा उठा गया है, नैशनल चे जे ता नू पहला राउंड वी पूरा करन दे देता, ता मैंनू भी किसे बाल मीकी औरत ने नहीं, कुती ने जम्या होई गा, पंजाब दे मुक्चे बा नू हरा के, उधे मन नू बहुत ही तसलिल हुई सी, क्योंके जगजीत नू देती चनौती नू पूरा करन ले, उनू हर्याना राज मुक्चे बाजी चैंपियन्शिप जितनी पई सी, ते हर्याने राई, उन नैशनल विच अपने दुश्मन ना टकर लाके हारा सकेया सी, जिस करके उधा होसला होर भी वद गया सी, उस्तो बाद, उन्हें जो भी मुकाबला लड़ेया सी, पहला ता लग दी वा, किसे नू समने अड़ने नी दिता, सिधा नौकाउट करदा रहा, पर जे कोई अड़ भी गया, तो उन दे नानी चेते करवाती, अगेन मुक्चे ब अगेन कोई याद आ रहा सी, उन्हें दिमाग दे पूरा जोर देता, चेते आया, एस मुंडे दी शकल बिलकुल उस मुंडे नाल मेल दी सी, जो नू कुलेक्टर सावधी कोठी विच अकसर मिलिया करता सी, उन्हें कुलेक्टर सावधी लड़के नू मुक्के बाजी दी सि येखदे देहदेधियो ह। दे तन साला दी ओठेदी ठेहरा दे दोरान पूरा ज्वान हो गयास। हौँ मेराम रखखा। मुंडा ता देरा वाक ये बड़ा ज्वान हो गया पर देनू खानपेंट्न की दिन है। एक दिन कुलेक्टर साव ने राम रखे तों पुछ यहां से जद उने अपने पोतनों कमेटी तो सफाई सेवक रखौन ली कुलेक्टर साव अगे बेंती के ती से मैं अगरीव की खान नू दे सकता साव बस सूर पाड़तां वेच लाना इक दा चार पालना जाद मोख जान दा होर चटक लाना दो दू फुरूट अने कुछ यहां मोल दे दू नाल ताजी चादा तोरा मसा तुरदा है फुरूट सा डीक समच गेते अच्छा जे नू नू न कड रहा होगी खुडी सर कोठे जडी होई कड़ी है उदा भी कुछ करना है जी राम रखे दा जवाब सुनके कॉलेक्टर साव दे मूंवल वे खन लग लग ले अगले दिन राम रखा कॉलेक्टर साव दे पहरी पे आओ कह रहा सी जनाब दी मेरवानी तुसी साठा मुंड किते उते लगा उस्तों बाद उन्हें मुंडा कदीनी सी देख्या पर एक दिन जाद उन्हों देख्या उदो हैरानी रह गया सी बजार जो बहुत पाराई अकट होया प्यासी उन्हें पेड़ चीर के अगे वद की कारण जानना चाया एक पूसरे सान नाल मुंडा दू हथ हो रहे आसी सान अधे वल पाज जिके पैंद मुंडा पिछ रटदा ते बेल चेदा वार उधे नकते करड़नगर फिसान मार खाके एक वार ऊषर काो कि मुंडा बयद दा जोर दी वार करदा विशाल चॉडए बजार च्वाह आदमी ते सान दी जंग भले से के लेशान पूरी कार रहा सी ते मनुकनू सारी शक्तियां ते कभजा करन्दा माने उसकुल दिमाग ओवी अपना कभजा नहीं चड़ना चौना सी दर्श का विच्चों कोई भी उस मुंडे दी मदद लए यगे नहीं वद रहा सी अचानक सारे काठेज शोर माच गया मुंडे दा बेल तेन जगां तो टूट गया विल्कुल नहता हो गया सान फे टक कर लाके उस वल्मदिया मुंडा चाल मार के दुकान दे थड़े ते जा चड़े इस वार उने पूरे जोर्दा खबा मुका सान दे नकते मारे या इस सज्जा सिंग दे हेठां पुड़ पुड़ी ज सान उते इस तो बाद उने दोहां पुड़ पुड़ी जांची सज्जे खबे मुक्या दी बारिश कर देते सान नाग्ये हिल्रिया सीन पेचे जीवें सुध बुद गवा बठा हो उन्हों इस तरां खड़ा वे के मुंडा एक पासे दी थड़े तो उत्रया ते लड़ खड़ोंदा मुड़े ने मुड़के देख्या कोच साथ दे गोड़ी हा फलाई उदा साफ लिया हया सी थकेमा उदी आखांचो टप करेया सी पर उन्हों यकीन नी सी आ रहा कि उन्हों आदमी अपने स्कूटर ते बठा उनली कह रहा है लेड़ा क्लेक्टर साथ दे मुंडे नू मुक् पर मुंडे ने तरले नाल किया साथ मेरे घर नहीं आओगे जरूर क्यों नी वह एक बहादर मुंडे दा देल नहीं तोडना चोला सी स्कूटर स्टैंग ते लाके मुंडे दे मगर मगर कमरी अंदर चनु उन्हें देख्या सामने रेते दा पर यारी वाला कट्टा केट दे गलब्स पहे हम उन्हें दिवार ते निगा मारी कैशियश कले दे जो फ्रेजियर दे पेड़ दी तस्वीर दिखाई दे रही से एक पासी एक बार चो कटके चिक काई तस्वीर ज कोर सिंग मुस्कुरा रही है से दूजे पासी अधी अपनी तस्वीर लगी है से ए मेरी तस अपना गुरू मन्या हुए है तोड़ी तस्वीर तो हुकम लाएके मैं अपनी मुखे बाजी दी त्यारी करना तो फाग दूसरा सर में वाम अप हो जाओं कोच बो पर आए दे चेले ने आके उन्हों यादां दे समंदर चो कड ले आंगा हाँ हाँ उबढवाई बो लोट डीवी सेंग ते जंग बहादर बालमी की त्यार हैं दोवे मुखे बाज खेड बस्तरांच रिंगाने कोडा के वाम अप होन लग पें पहला मुकाबला खत्म होया फैसला सुनाया गया रिंग विच दोवे मुखे बाज पहुंच के अपको अपने खुंजियांची के डीवी सेंग अनूंसर दे अलान नाल डीवी सेंग सिद्धा होया हाथ खड़ा केता तो फिर पेली हालत वेच खड़के वाम अपहूंड लग लग लाग लेया वक्स रेफ्री ने सद्दा देता दोमे मुके बाज रिंग दे बिच का रेफ्री कोल चली गया रेफ्री ने द डीवी सेंग ने अपने बारे सोच की सला है डीवी सेंग ने भी अपने स्फाई सेवक दे लड़के नू पहचान लेया से जे तेरे डेडी ने मेरा रुजगार ना लाया हूंदा ता तैं पहले राउंड ची नॉक आउट हो जाना से बोक्सर रेफ्री ने फेरे शारा केता कंटी बज़ी दोए मुक्य बाज मैदान चोतर आई डीवी गुस्य चाया फूरी ताकत नाल वार कर रहे है सी जंग बहादर जाता ओदे वारनों कट देंदा या फिर गटार वंग पबादी फूर्ती दिखाके ओदे वारनों हवाची लहरा देंदा लोग हैरान सन के जंग बहादर आज रक्षक खेड़ी क्यों भेड रहे है हमला क्यों नहीं कार लिया इनेच राउंड पूरा होन दे कंटी बज़ी जंग बहादर अराम नाल अपनी अराम सीर्थी आ वैठी पर डीवी कुछ थे कैवां मैसूस करदा हुया अराम सीर्थ तक होज़े उदे कोच बो अराम सीर्थ तक होज़े उस ते मुख्य वर्साने शुरू कर दे जंग बहादर उदे मुख्यां दा बड़े हलके हलके मुख्या नाल जुआप दोंदा रहे हैं सिर्फ नंबर लैन ले एस राउंड दे अद तक भी वी सिंग डीवी सिंग अपनी शक्ती गुआ गया से पर अराम सीर्थ तक होज़े इस सुहार उदे कोच दी था इको होड़ कोच उदे पठ्यानी सिवा कर लिया ऐसे तौल ये नालो दा चेरा साफ किता हवा दिती उन्हों लम्मे सावेच साथ दुआ के उन्हों ताजा दम करन दी कोशिश कर रहे हैं से जूस्तियां कुटां पर जा रहे हैं से उद्धर जंग बहादर दा छोटा पराओ दे पठ्यानी सिवा कर रहे हैं से पंज नाल पुदा मूं गिला कर वाया वेरी गुड जंग बहादर कोच बो पर आयने आके के थैंक यू से जंग बहादर ने भी अपने गुरू वाल सिर्प उआ के जवाब देता तो मैंनों पर शाले हैं से उने बठे बठे नहीं बाल लम्मी करके कोच बो परायदे गोड़े हांत लाएं इदा मतलब है तू मैंनों अपना गुरू मन दे इस कोई शक्यस है मेरी असारियां जितना तू अड़े करके हैं फिर अपने गुरू नों गुर्दक्षना नहीं मेरी जान तक हाजर है सर इदी लोड नहीं फिर हुकम वसे मैच हार जाओ यह तो पहला क्यों कोई उत्तर देवे खंटी बज़ गई उठेयां अगे वदियां तड़ाक करदा मुक्का उदे जबाड़े ते पियां उदे पैर लड़ खड़ा गयां सिर कुणियां जदे के प चीतियां दी तरह वरियां जंग बहादर ने पासा वाट लें उदा मुक्का हवाची लहरा के रह गयां इदे जवावे जंग बहादर ने के जबरदस्त पंच ओधे ठीक नकरी कोडी ते जमार रोड़ तो डीवी सेंग दे पैर तरती तो चुके गया तो किसी द्रक्त दे तुट्टे होई टाने जी तरह तरती ते पिट पार डिग बया जंग बहादर वाइट कार्नर चे चला गया रेफरी ने एक दो तिन गिनने शुरू कर देते पर जद डीवी सिंग दस तक गिनन तो बाद भी ना उठया तो रेफरी ने उनू उठके रिंग तो बार ला जान दा इशारा किता पैसले तुबाद जंग बहादर बार आया अपने कोच वल वदिया जो डीवी सिंग नू डॉक्टरी सहाय था दिवा के कोष्च लिया रिया सी जंग बहादर नू अपने वालों दा वेक के उक्रोच आके खड़ा हो गया उधी अग वर्स आ रहिया से चेर तंदूर वांग पक्या है से जंग बहादर बिजली दी पूर्ती न लगे वदिया गुरू दे पैरी हाथ लाया लॉन चाय पर गुरू पे छे हट गया जंग बहादर दे मान दे इस करमदा कोई असर ना होया उन्हें हाथ जोड़के क्या माफ करना से मेरे करके तो डमान द देन देता होग गुसा परगट कर देया उस स्वाल पेट कर लिया उन जंग बहादर नो भी कुछ गुसा आगया से पर अपने जजबात दे कबू पहुंदा होया फिर बड़ी अदीन गीनल बुलिया सेर मैं कोई महापारदा पातर एक कलव्या नहीं मैं ता इकी मी सजीदा एक चेतन मनुका कानवाद ते ओवर